मित्रों आजे कलप्लाना कीचन मां बनी रही छे, होटल के धाबाने बुलावी दे तेवी कुकर के उवन वगर नवी रित्ती तवा पर बाटी बनावी सुँ, अने साथे एकदम धाबा स्टाइल पन सरर रित्ती डाड पन बनावी सु, बाटी ने उपर थी क्रिस्पी अने अ नवी रेसिपी जोवा मांटे कलप्लास कीचन ने सब्सक्राइब करो, साथे बेल आइकोन ने जरूर्थी दबावी दो, जेती नवा रेसिपी वीडियो सुथी पहला जोवा मडे ज़े, डाल बाटीनी दाल बनाव माटे सोथी पेल आपणे दाड जोई लएए, मैं ही त्रौन प्रकानी दाड लिती शे, सोथी पेला मैं ही वन फोर्थ कप हुवे नी दाड लिती छे, एही मैं तेल वगणनी लिती छो, हुए जवा परती होँचु, अन्ने वन फोर्थ मसून नी दाड लिदीछे, तमारी पासे जो मसून नी दाड ना होई तो एनी जग्वा पर तमें चनानी दाड अथवा तो पीडी मगनी दाड अथवा तो थोड़ी अड़दनी दाड पन लई सको छो, मैं मसूनी दाड एटले लिदीछे कि आपड़े गुजराती लोको मसू अब्सुननी दाड की खा थाुख होला खीड़ा के डास कीिने का बिनावे बिगी करी ने 5 मेल दाड पण बनावी शक्ख हो छो, अहीं आजे आपने 2 थी 3 जणने थाई एटली में दाड लिधी छे, एटली आपने आजे दाल बटी बनावाना छे, तो आ 3 दाड ने भिगी करी इने धोई ने आपने पलाडी देवानी छे, जो लगबग में 1 थी डोड क नाथेल लएले सु, दाड ने कुकर मा लएली दा बाद, एमा थोड़ू स्वाद मी जोग मिठू नाखी सु, अर्दी नानी चमची हरदर नाखी सु, और्दी नानी चमची जेटलू गी नाखी सु, गी नाखवा थी एनो टेस्ट खुबस सरस आवे छे, आने दाड सरस जो ओपाणी में लएली दूछे, हवे कुकर ने बंद करी ने, आपने मीडियम फ्लेम पर 4 सीती मारी ने आपने दाड ने बाफी लेवानी छे, दाड ने एगदम गडावानी नथी ए बात नुँ ध्यान राखवानू छे, दाड आपनी बफाई छे, त्यां सु दिन आपन लेवा थी थोड़ी एकदम सरस और दाणे दार बाटी बंसे, बन्ने लोट ने आपने सरस मिक्स करी लेई सु पेले, हवे लोट मा एक नानी चमची अजमा नाखी तुने, अजमाने आम मसडी ने नाखवानों छे, एक मोटी चमची कसुरी मेथी नाखी सु जो तमारी पास सरस मिक्स करी लेए, सरस मिक्स थाया बाद आपड़े एमां त्रोण मोटी चमची घी नू मोट नाखी सु तमे घी नी जगा पर तेल पण लई सको छो, परन्तु घी नू मोट खुब सरस लागे छे, त्रोण मोटी चमची लेवानू छे, मोट थोड़ू मुठी पड़ता चमची त्रोण लीदी चे में अही, अने आपड़े सरस मिक्स करी लेए, जुओ, घी सरस मिक्स थाय गई चे, अने आर इतनू मुठी पड़तु मोण होँ जोई, जेमा आपड़े भाखरी मा मोण नाखता होई चे, एज प्रमाणे नाखवानू छे, हवे थोड़ू पाणी नाखी, अने भाखरी जीवो पठण लोट बांदवानों छे, लोट बांती वखाते आवात नूँ खास ध्यान राखवानों छे, कि पाणी नू प्रमाण वधारे ना थावू जोई ए, अने लोट तमारों कठण बंधावो जोई जोई, जो लोट बंधाई गयो छे एकदम कड़क लोट में बांधियो छे, एने आपणे थोड़ू मसड़ी लाइसु, जो लोट मसड़ाई गयो छे, हवे एने ढाकी इने 10 मिनिट माटे रेवा देश, 10 मिनिट थाई गयी छे, चेक करी लाइए, लोट सरोस आपणों किडवाजी गयो छे, हवे एमा थी आरे इतना, अने इने गोड़ वाड़ी लेशु, जो, आमें जो इसको छो, फुड़ी क्रेक होई तो वांधो नई, अने क्रेक हसे तो सारी बनसे, तो एमा घी आपड़ू सरस जसे, मौन आपणे इटले जवधारे नाख्यू छु, आरे इते बत्तिज आपणे बनावी ले बत्तिज बाटी में बनावी लेथी छे, हवे आपणे इने सेकी लेशु, अटले के बेख करी लेशु, बाटी ने बेख करवा माटे बाटीनो स्पेस्ट्यल कुकर आवतु होई छे, जे उदेपूर राजस्थान मा मढ़तु होई छे थो, तमे ओणे ओणे इने बेख करी एना उपर आपणे आ स्टेन मूखी देशु, स्टेन मूखी अने एना पर बाटी मूखी ने उपर कोई तपे लीके धाकी देवानू, अने एकदम दीमा तापे 15-20 मिनिट मा आपणी बाटी रेडी थाई जाए छे, बीजु तमे आ रित्मुझे अप्पेपेन आवे छे, एमा पण बनावी शको छो, बढ़्धा पासे आजकल तपेपेन होये च्छे, एमा पण तमे जराक जराग गी लगावी ने एकदम दीमा तापे सेकी ने तमे धाकी ने एनने बनावी शको छो, आजी आपणे आ तवा पर बनावी бук arche तवा ने मैं एकदम दीमा तापे गरण जुओ, आर इतना उंकी देईसु आपणे लगबग बद्धी बाटी एकस साथ्यावी जसे, जुओ मैं बद्धी ज बाटी गुठवी दीदीछे, हवे में एक स्टिलनी तपेली लएली दीछे, एज मापनी लेवानी छे, अने एने उपर आपणे धाकी देईसु, जेथी एम 4 मिनिट थाई गई शे, अने धी में रहेने काणके तपेली वह गरम हसे, एटले ने दीरे रहेने उपाडवानी छे, तमें जुओ, आने पछेन आपणे थोड़ी थोड़ी टन करी लेशु, जुओ आरी ते, लगबग 5-5 मिनिट आरी ते आपणे टन करी लेशु, अपर थी कलर आवी जासे, एटले फरी थी टपेली न राधी देशु, आपणे धीमा तापेन फरी थी आपणे 5 मिनिट बचेने फेर वीजु, आपणी दाड बफाई गई छे, आने कुकर थोड़ू ठंडू पन ठाई गई उचे, जोई लेए, तमे जोई सको छो, दाड सर बफाई गई छे, बस दाड ने आपणे बहु घूटवानी न थी, बस सरस मीक्स करी लई सु, आने अवे आपणे दाड नो वघर करी लईए, दाड नो वघर करवा माटे में एक पेन मूखी लिदू छे, तमें चाहो तो दाड कुकर मा उखाडी, आने वघर कोई पन पेन म करी, ने पछे, एमा पण तमें नाखी सको छो, परन तुमों अलत्थी करूछू, एमा एक मूटी चमची गी नाखी सो, घी नो वघर आमा खुबर टेस्टी लागतो हो छे, घी अने तेल आपणे बन्नो लई सु, नहीं एक मूटी चमची गी लिदू छे, आने एक मूटी आपणे तेल लई सु, अने बन्नेवने गरम धावा दे सु, घी ने तेल थोड़ू गरम थाई, एटले आहीं में पांच कडी लसन ने आरीते चौप करेली पीछे स्लाइस मा, अने एने नाखी सु, जो तमें लसन डुमरी नाखाता हो, एक स्कीप करी शको छो, साथे हुमा एक सिक्रेट मसालो नाखती होँचु, जो, अमा मैं बाद्या लिधा ची तज, मुट्टी, एलची, नाने एलची, लवी, अने मरी, एनो अतकचरो वाटी ने ओ आरीते राखती होँच, डब्बी मा, तमें जो इसको छो, आरीते वाटवानुचे ने तमें कातो मिक्सर मा, क आपड़े नाखिसु, बे मर्चा नाखिसु, लाल, अने वगानने सरस्थवा लेशु, लसन थोड़ू गुलाबी थाई जाई, त्यासु दिन आपड़ेने सांतड़ी लेवानुचे, अने आपड़ा जे खड़ा मसाला वाटी ने नाखिया चे, एपण थोड़ाक संतड़ अने फ्लेवार आवामाणे त्यासु दिन आपड़े सांतड़ी लेशु, जो लसन थोड़ू गुलाबी थाई गयुछे, हवे एमा अर्दी नानी चमची राई नाखिसु, अने अर्दी नानी चमची जीरू नाखिसु, अने एने पण सरस्थ ततड़ी जवा देशु, जो राई जीरू ततड़वा लागियुछे, हवे एमा अर्दी नानी चमची हिंग नाखिसु, मैं ही त्रोण लिला मर्चा नावा उपचीरा करिली ताछे, ए नाखिसु, अने साथे एक नानी चमची आदू लसन नी पेश्ट नाखिसु, अने वगार सरस्थ तातड़ी लेश जो वगार सरस्थ सतड़ाई गयो छे, एक नानी डूंगरी ने एकदम जीनी चौप करिली भी छे ए नाखिसु, अने डूंगरी सरस्थ गोल्डन थाई त्या सुदीने में आपणे साथ ड़ी लेवाने छे, येसे प्रेम मिडियम राखिसु, जो डूंगरी सरस्थ गोल्ड सरस्थ आवेशे वगार मा, अनेने मिक्स करी लेशु, जो अधाणाने कसुरी मेथी सरस्थ सतड़ाई गयी छे, हवे एमा एक मोटी चमची लाल मर्चु नाखिसु, ती खास्ता में तामारा टेस्ट मुझाब लेशको छो, अडदी नानी चमची हड़दर नाखिसु, एक म अने मिक्स करी लेशु, त्यार बाद स्वाद मुझाब मिठु नाखिसु, मिठु आपने दाड मा पण नाखियु छे, एटले टामेटा भाग नूझ अपने नाखिवानू छे, अने इने सरस्थ मिक्स करी, अने ढाकी ने टामेटा एकदम सॉफ्ट थाई जाते आसु दिन आपड़े कुप करी लेवानू छे, गेस्नी फ्लेम स्लोज राखवानी छे, जो ही लेए, आपणा टामेटा जो एकदम सॉफ्ट थाई गया छे, अने घी पन छोडवा लागया छे, तने जो ही सको छो, हवे यहमा आपड़े दाड नाखिय देशु, जे बाफी ने राखिय नाखवानू, पेले एकवत मीस करी लेशु, लगबग 8-2 कब जेटलू हुँ पाणी नाखिस, अने इने सरस मीस करी लेशु, तमे जो ही सको छो, दाड एकदम धाबा स्टाइल थाई छे, आने तमे रुटली साते, परोठा साते, के भाज साते पन खाई सको छो, जो बाटी टेश्टी बने छे, जुओ, हवे ढाकी ने लगबग आपणे एक थी बे मिनिट माटे ने उकडवा देशु, जुओ, जोईला ये त्राण मिनिट थाई गएछे, अने दाड सरस आपने उकड़ी पण गईछे, जुओ, अने दाड छे ने आटली गाटी राखवी जुओ, जुओ, गटि पण ने अने बहुँ पातडी पण ने, काराण के बाटी पची शुश्वी पण जो ये दाडने, बुद गटि जतल्टी असे तो बाटी ने दाड एकदम कोरू-कोरू ठई जहे, तो थोड़ी लिकवीड राखवानी, बहु लिकवीड पण ने, यही ठंडी वगार माँ खडा मसाला नाखी दिदाता वाती ने येटले गरम मसाला ना ज़रूर नती अवे उन्ये मिक्स करी अन्या गेस नी फ्लैम बंद करी देशू गेस नी फ्लैम बंद करीया बाद एमा थोड़ा लीला धाणा नाखी देशू अने मिक्स करे लेसु, आपणी दाड तैयार छे, बाटी आपणी थाई छे, अवे एने आपणी चेक करी लेए बाटी ने पन आपणी चेक करी लेए जुओ, बाटी वन्ने बाजु थी सरस ड्राई थाई गई छे, अने थोड़ो थोड़ो कलर पणावा लागियो छे, अने एमा क्रेक पण पड़वा लागी छे, फरी थी बाटी ने आपणी बद्दी फेरवी लाई सु, अने फरी थी तपिली ढाकी, अ अने बीजी आपणे 5 मिनिट माटे एने कुक थावा देशू, नित्रो जोईले ये 4 मिनिट थाई गई छे फरी, पोटल 29 मिनिट थाई गई छे, अने तामे जोई सको छो जुओ, सरस कलर आवी गयो छे, जुओ, इग्दम फाइन कलर आवी गयो छे, अवे गेस नी फ्लेम ब बोडी देवानी छे, जुओ, आरिते मरबर घी अंदर सरस्चू, आप फाटेलू छे, नेमा बदू घी जसे, एकलेटली फाइन बाटी लागते, सौथी सारी बाटी जा रहे, आ बदू एने क्रेक पडवी जोईए, एने इस आरिते गी मा बोडी ने लए ले ले सो, आज इ बाटी ने साव करवा माटे मैं प्लेट ट्रेडी करी लिते छे, सोती पेल आपणे दाड साव करी सू, तमें जोई सको छो दाड जुओ, एकदम सरस्च बनी छे, अने एकदम गर्मा गर्म आवी दाड मडी जा, एने साथे बाटी मडी जा, एतो बिजू काई जोईए जिने उपर थी दाणा थी गानेस करी देशू, हवे आपणी गर्मा गर्म बाटी ने साव करी सू, तमें जोई सको छो जुओ, कलर केटलो सरस्च आवियो छे, अने एकदम सरस्च बनी छे, एपण कुपकर वगर, अने एकदम इजीली तमें गर्मा दरेक जण बनावी शको, एव साव थती ओजे, हवे आपणी एने उँँ तमने तोडी ने आने खावानी रीपण बताओ चू, आपणी आ प्लेटर तैयार थेई गए छे, एक नानी प्लेट लए लेशू, आने बाटी जुओ, तमें जोई सको छो, एकदम फरसी आने एकदम सरस्च बनी छे, बाटी बाइफ्रूट कापेला काजु बदाम पिस्ता कापी, इने तमेंने सव करी शको छो, जो एकदम सरस बाटी छे, हवे एमा आपणे दाड नाखी सु, तमने जेटली दाड जुए तमे इटली नाखी सको छो, हवे तिखास माटे लसन्नी चटनी नाखी सु, थोड़ी पातड लिला धाणा नाखी सु, तैयार छे आपणी डाल बाटी, जुओ, जो इनेज खावानू मन थाई जाए एवी बनी छे, तमें ढाबा मा जोसो ने तो अपण तमने आवी नहीं माडे, तो मित्रो तमने मारी आ रेसीपी पसंद आवी होई, तो चोकस्ती ट्राई कर जो, मारी चैनल ले सब्सक्राइब कर जो, लाइब कर जो, फरिति आवी नवी रेसीपी साथ है मारी सु, थैंक्यू वेरी मॉच